छलो भाज़ आप सभीका सुवाता अपने अच्जालने इाणे स्टाडी के, आज क्षिए वीडेड़ी में हम सभी लोग बात करेंगे डेलेक्यष में मैच्श क्लास सेकेन नॉमर में हम लोग परवियस Welky करेंगे और आज किस वीडे़ी में हम सभी लोग फिर से अंतक देखते रहेगा और साथ में सुबा में साथ वज़े आप हमारे साथ बिलकुल हर दिन math classes के लिए जूड़ सकते हैं और साम को साथ बज़े reasoning classes के लिए जूड़ सकते हैं सभी का लिंक आपको description box और playlist बना दिया गया है 3 बटा 5 अफसा नमबर A में दिया हुआ है अपसा नमबर 2 में दिया हुआ है चार बटा 2 16 बटा 4 रूट दो बटा 5, 25 बटा 9 यहां पे लिखेंगे तो 3 बटा 5 क्या है परिमेश संख्या है न? में संख्या हो जाएगे जिसके वज़के से यहीं होगा कौन सा अप्सा नंबर 3 इसन नंबर 2 में परीमें में परीमें संख्या लेकिन अप्सा नंबर 3 जो है कि बिल्कुल सही है आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट कुष्छन keyword question number 54 keyword बढ़ेंगे लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को जनकारी बता देना चाहता हूँ आप सुबह में हमारे साथ deviesting के साथ सुबह में 7 मज़ें जूड़ सकते है math classes के लिए और सामपो 7 मज़ें जूड़ सकते है reasoning classes के लिए reasoning का पूरा course complete हो चुका है जो भी आपका problem है वह सारे chapter को आप complete कर सकते हैं हमारे deviesting के साथ video पहले से अप्लोड़ेट है आप एक बार अवा सरफ से चेक किजिएगा अगर बढ़ेंगे next question की और next question भी काफी important है यहां पर बढ़ेंगे question number 53 की और यहां पर गुला जा रहें कि निमन में से कौन परी में संख्या है निमन में से कौन परी में संख्या है पाई कैसी संख्या है पाई कैसी संख्या है तो आप परी में संख्या है कैसी संख्या है तो आप परी में संख्या है यह भी आप परिमें संख्या होगा क्योंकि रूट तीन और रूट दो का परिमें संख्या है क्योंकि रूट तीन का भी कोई पुनबर्ग नहीं है और रूट दो का भी कोई पुनबर्ग नहीं है और रूट तीन से रूट दो कटेगा भी नहीं उपर निचे भी नहीं कटेग हां यहीं होगा क्यों होगा था रूट से जब शुला बाहार निगले गा तो चार निकलेगा और निच्चे पांच यानी की चार बटा पांच क्या वोलते हैं पीभाई कीव के रूप में लिख यानी की परिमें संख्या हुआ अपसान नमबर सी बिलकुल सही है इसे प्राइब हम लोग नेक्स्ट कुश्चन की और बढ़ेंगे कुश्चन नमबर 52 की और हम लोग 55 से डाउन हो रहे हैं 52 से लेकर 55 से लेकर हम लोग 26 तर जाएंगे और काफी इंपर्टेंट कुश्चन इसमें सेलेक्ट किये गा है तो आप लोग एक बढ़ा अवात रूप से देखेंगे यहां पर नेक्स्ट कुश्चन जो आपका दिया हुआ है नेमने में से कौन परीमे संख्या है या रूट 7 एक कैसी संख्या है रूट 7 अभी आम लोग नेक्स्ट कुश्चन के लिए 53 कुश्चन नमबर के लिए आपसा बिल्कुल साही हो जाएगा किस वीजुचन के लिए कुश्चन नमबर 52 के लिए आοफसा क्पान नमबर की अबजिए संख्या है तो औह भी कुश्चन 53 में आप सभी बताया गया है कि अगर पाई भेलू दे दिया गया हो 22 डचा साथ दे दिया गया हो तो यह परीमे प्वे संखिया है यहां पर पाइज बूला गया वाई कैसे संखिया है तो आप पर नंबर सा अ away आप सा नंबर सही आपसर नंबर सी बिल्क पलते हैं निक्स्ट कुस्ट्टंप इसंठ्रब्ब्वलजर संखियां का एट शिय क्या दिआ गया है 15 15 oggandra LC M Ca by 3 लेकिन कैसे होगा यह सबसे पहले हम तो क्या करेंगे पहली संख्या गुना दूसरी संख्या को पड़े हैं और HCF गुना LCM ब्राबर क्या पड़े हैं पहली संख्या का युगफल पहली संख्या गुना दूसरी संख्या का युगफल मतलब गुनन फॉल पहली संख्या और दूसरी संख्या का गुनन फॉल एक्वल टू HCF गुना LCM ते यहाँ पे HCF का वैलू आपको दिया हुआ है HCM का वैलू 15 दिया हुआ है और LCM का वैलू 90 दिया हुआ है और आपसे पुछा क्या जा रहा है तो दूनो संख्याओं का गुनन फॉल यानि कि पहली संख्या गुना दूसरी संख्या आपसे पुछा जा रहा है तो आप इसको गुना परके निकाल सकते हैं 159 यानि कि 59 जा कितना होता है 135 और 0 का 0 यानि कि 350 बिल्कुल सही अंसर आया कि नहीं आया आपको पता चला क्या कैसे या 130, 50, 103, 100, 300, 1350 कैसे आया यानि कि 1350 नंबर कैसे आया आपको पता होगा पहली संख्या गुना दूसरी संख्या इक्वल टू HCF गुना LCM या अपना एक फर्मूला होता है जो आपके बुक में में दिया हुआ है और काफ़ी इन्पॉर्टेंट फर्मूला है इसके बेसे से बहुत सारे कुश्चन आपके एक्जाम में सोल्ब हो जाएंगे डिलेट एक्जाम के लिए या मैटेक एक्जाम पी ये काफ़ी इन्पॉर्टेंट या सेशन है आप लोग इसमें बने रहिएगा नेक्स्ट कुश्चन की और 59 नंबर कुश्चन की और रहा हम बढ़ेंगे निमलिखित में से कौन परिमेर संख्या है किस को हम PYQ के रूप में लिख सकते हैं PYQ के रूप में लिख सकते हैं जहां Q not equal to 0 जहां Q not equal to 0 होना चाहिए चलिए यहां पे 2 minus root 3 लिखा हुआ है तो root 3 कैसी संख्या है तो अब परिमेर संख्या है तो आपको पता होगी परिमेर संख्या और परिमेर संख्या का अंतर अब परिमेर संख्या ही होता है यानि कि root 3 की वज़ा से option number A गलत हो जाएगा यानि कि आपसे तो परिमे संख्या कुछा जा रहा है ना यहाँ पिया अपरिमे संख्या है जिसके वज़ा से option number 3 गलत है option number B में देखेंगे root 5 ये भी कैसा है इसका भी कोई पून बर्ग नहीं है और ये भी आपरिमे संख्या है कैसी संख्या है तो आपरिमे संख्या है लेकिन 2 root 3 बटा root 3 दिया हुए जो option number C में अगर आप इसको root 3 से root 3 कटा देंगे तो कितना बचेगा दो बटा एक या इसको आप P by Q के रूप में लिख सकते है कि आप Q not equal to 0 है हाँ है ये सा भी not equal to 0 है ना तो बिल्कुल सही अंसर option number कौन सा हो जाएगा option number C ही होगा root 16 में देखेंगे तो ये भी क्या है ये भी 16 बटा एक आप इसको लिख सकते है लिख सकते है ना तो ये क्या हो जाएगा option number C और D दोनों सही है यहाँ पर typing mistake है यहाँ पर typing mistake है याद तो इसको गुणा में root 3 रहने देना चाहिए अगर गुणा में भी होता है तो root 3 से root 3 गुणा करते तो 3 हो जाता है यानि कि 6 बटा एक आ जाता है यानि कि option number C और D दोनों क्या है इस gelernt में दो इक अटाइड की हैं अब हाथ संखे उसीको बोलती है जिसका मातर 2 factor हो मातर कितने factor हो मातर 2 factor हो मातर 2 factor और 2 factor में पहला fun factor क्या होना जाए फाला factor 1 और दुसरा factor itself it self इसको आप लेक सकते है इस Soul यानि कि दूसरा number वह khud उसका factor होगा यानि याननि प्रकार सकतंगे तो तो यह संख्यार होना चाहिए तो व्लानि और दूसरा बिंस्य teh यहीं यह संख्यार कि इस संख्या नकी इस विभाद लग रहा है जोane ए स्नुन 21 का देखेंगे तो 137 इसके बाद 21 यह सारे भी तो बहुत सारे नंबर से डिवाइड हो रहे हैं तो यह भी नहीं होगा उसके बाद 35 उचे करेंगे तो 157 35 आप इसमें भी बहुत सारे नंबर से डिवाइड हो रहे हैं यानि कि option number C ही एक ऐसा नंबर है जो मात्र अभाज ये संख्या एक है, जो कि उसका option number C बिल्कुल सही है, एक गारा, एक गारा का जब आफ factor लिखेंगे, तो एक गारा का factor क्या होगा, या तो एक या तो एक या तो एक गारा, इसके अलवा किया दूसरा कोई factor होगा, तो बिल्कुल नहीं होगा, इसमें कितने factor है, तो मात्र दो ही factor है, कौन-कौन, या तो एक या तो दो जगारा, आया ना, अब हाज संख्या आप से पुछा जा रहा था, question number 58 के लिए, तो बिल्कुल सही अंसर, option number C होगा, option number C, 58 number के लिए काफी सही है, अब बढ़ेंगे, question number 47 की और, question number 47 में आप से पुछा जा रहा है x के पावर n, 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 x के इसका एक गुना क्या है एक प्लस वान है तो सिर्फ तभी क्या होगा यानि कि एक बिसम पुर्णांग होगा ना बिसम पुर्णांग होगा तभी यह क्या होगा एक प्लस वान इसका एक गुना होगा एक प्लस वान एक गुना होगा कब जब एक एक बिसम पुर्णांग होन चाहिए यही आपना बिल्कुल सही एंसर है आगा बढ़ेंगे कुश्चन नंबर 46 की ओर कुश्चन नंबर 46 में भी काफी इंपॉर्टेंट है इसे भी इस्टेटमेंट के थुरू आपको पढ़ना होगा तो चलिए हम दो पढ़ते हैं निमलेखित में से कौन सा कथन सब्सक् परिमे होता है क्या दो परिमे संख्याओं का गुनन फल हमेशा अपरिमे ही होगा चलिए रूट 13 परिम उसके बाद रूट 17 गुना की जाएगा तो यह पुनबर्ग आने की कोसिस है और यानि की क्या हो जाएगा यह परिमे संख्या बन जाएगा हमेशा परिमे संख्या का गुननफल अपरिमे ही नहीं होता है हमेशे के वज़े से यहाँ पे जो हमेशा बुला गया है जिसके दो काफिननफल क्या होगा हमेशा अपरिमे संख्या ही होगा त्याहां पे क्या या लू दो यानि की कैसे संख्या है पारिमे संख्या यानि यह स्टेट्मेंट फॉलोव हुआ जिसके वाज़ा से अपसा नंबर भी ही बिल्कुल सही है आगे भी आप अप सानमर चेक कर सकते हैं आगे बढ़ेंगे कुछियन नबर 45 की और बढ़ने से पहले हम रहे कर देते हैं कि काफी से नैंका किसी से सन है काफी इंपॉर्टेंट से सन है आप इसे पूर्ट बढ़र किया लिए अपने सारा दूस्ते कौन सा भीन ने दसम्लोब प्रसार का सांत है भीन कौन सा भीन यानि की फ्रैक्शन का दसम्लोब प्रसार क्या है सांत है दसम्लोब प्रसार सांत होने के लिए क्या होता है उपर में जो भी हो निच्चे में 2 के पावर एन या 2 के पावर एम 5 के पावर एन या एम होना चाहिए यानि कि 2 और 5 के अलावा कोई दूसरा factor आना ही नहीं चाहिए जब उसका आप गुनन खंड तो रहेंगे तो आना ही नहीं चाहिए जब आप यहाँ पर अपसा नंबर 3 में देखेंगे अपसा नंबर 3 में देखेंगे तो क्या होगा? रूट 7, 343 को आप क्या लिख सकते हैं? 343 को इक्वल टू 7 रूट 3 लिख सकते हैं रूट 3, 7 7 के पावर 3 के वज़े से 7 के पावर 3 भी कैंसिल होगा और इसका एंसर क्या होगा? 1 by 2 के पावर 3 गुनना 5 के पावर 3 यानि कि यहाँ पर क्या आया? 1 के पावर 2, 1 बटा और 2 के पावर 3 गुनना 5 के पावर 3 वाना, अपसन नमबर C ही बिल्कुल सही होगा बाकी सब आप चेक करेंगे तो इसमें भी 7 आएगा क्या आएगा? इसमें भी 7 आएगा जिसके वज़े से अपसन नमबर A नहीं होगा इसमें भी 6 करेंगे तो इसका भी फैक्टराथ करेंगे तो 3 आएगा और इन में से कोई अपसन नमबर जितने भी अपसन दिये होंगे उसमें से कोई भी अपसन बिल्कुल सही अंसर नहीं होगा तो वहीं आपना बिल्कुल सही अंसर होता है यानि कि किस fraction का दसम्रो परसार सांथ है रहा दसम्रो परसार सांथ होने के लिए 2 के पावर एन या 2 के पावर एम गुणना 5 के पावर एन या एम यानि कि जिस पे एम होगा बगल वाले पे एन और 1 वाले पे एम तो दूसरे वाले पे एन इस प्रेकार से यह इसका रूल है जब यहीं होगा इसका रूल क्या है जब बठा में जब इसका fraction न को रहे निचे वाले नमबर का तो निचे में जब इसका factor हम तोड़ते हैं तो दो और 5 को रहागा कोई दूसरा नमबर आना ही नहीं नहीं चाहिए लेकिन यहाँ पे 700 और 1200 को तोरेंगे तो यहाँ पे 3 और 7 दोनों आ जाएगा जो कि बिल्कुल गलत होगा यानि कि यहाँ पे आपसा नंबर बिल्कुल आपसा नंबर से ही सही है क्योंकि 343 को आप 7 के पावर 3 equal to 2 के पावर 3 गुन्ना 5 के पावर 3 गुन्ना 7 के पावर 3, 7 के पावर 3 से 3, 7 के पावर 3 आप कटाएंगे 1 by 2 के पावर 3 गुन्ना 5 के पावर 3 आप इसको लिखेंगे निचे में देख रहे हैं 2 के पावर 8 गुन्ना 5 के पावर M लिखा हुआ है ना बिल्कुल सही एंसर आपसा नंबर से ही होगा कि निचे में 2 और 5 के लबा कोई दूसरा नंबर है ही नहीं अगर होगा तुब क्या होगा वह असान्थ हो जाएगा लेकिन यहाँ पे नहीं है जिसके वज़े से यह एंसर बिल्कुल सान्थ होगा यहाँ पे कुश्चन नंबर है कौन सा कुश्चन नंबर 45 काफी इंपोर्ट संख्या है तब रूट इन है तब रूट इन क्या होगा किसको बोलते हैं गिंती की संख्यास को प्रकेट संख्याब मैं किसको बोलते हैं कि इ impose कामवे नहीं अकी इसके हैं मेरे रूट वन कर्स निकालेंगे तो क्या हो जाएगा उसके बाट तू का रूट तू संख्या बोलेंगे यह गिंती आता है तिर बिलकुल नहीं आता है, यहां पे तु प्राकिर संख्या गलत हो जाएगा ना, हमेशा परिमें संख्या होगा, क्या परिमें संख्या होगा? क्या root 2 परिमे संख्या है, क्या root 2 परिमे संख्या है, बिल्कुल नहीं, यानि कि option number D बिल्कुल सही होगा, option number D इसका बिल्कुल सही एंसर हो जाएगा, क्या होगा, कभी प्राक्रित संख्या, कभी अपरिमे संख्या, कभी अपरिमे संख्या, एक और दो को हम क्या बलेंगे, एक और दो को, एक और दो को हम क्या बोलेंगे, एक और दो को हम प्राकिर्ट संख्या बोल सकते हैं कि नहीं, एक और दो को हम प्राकिर्ट संख्या बोल सकते हैं कि नहीं, हा ने चुटरा नमबर बिल्कुल बोल सकते हैं, और रूट दो को, रूट तीन को, रूट पांच को, यानि कि यदि एन एक फ्राकिल सख्या है तब रूट एन है क्या होगा घब तब अपरीम होगा प्रीस और प्रेखर्द से सही है अगे हूँ हुश्चन मुई եे जो इख़ेइ粉교 dot और के इन्कुर्टी 3 की संख्यान पेम J पर चपिंगे संख्या रेखा Paranwag संख्या रेखा हम लोग क्या बोलते हैं, संख्या रेखा यहीं नहीं, इसी को जब हम लोग arrange करते हैं, कोई नंबर को दर्सा आते हैं, तो इस प्रकार से हम लोग दर्सा देते हैं, नंबर लाइन पर परते एक बिंदू परदर्सित करता है, किसको परदर्सित करता है, एक वा वस्ताभिक संग्षिद करती है कुश्चें 1 430 का बिल्कुल सही answer पहुए सभी हो जाएगा option number n बिल्कुल सही हो जाएगा किसको पर्स्तिकरता है तो एक वास्ताभिक संग्षाग्षिद करता है. आगे बड़ेंगे question number 42 की और question number 42 में दिया गया है या तो question number लोग पहले ही कर चुके हैं क्या है x के power n x के power n प्लस 1 का एक गुनक x प्लस 1 दिया है तो या question number लोग अभी थोरी दिर पहले किये हैं ये n क्या होना चाहिए n निस्चित रुप से एक बिसम पुर्णांग पहले कर चुके हैं इसका बिल्कुल सही answer option number A होगा आगे बढ़ेंगे question number 41 की और दो संख्याओं का लगुतम समावर्तक इनके समावर्तक का 14 गुना है HCF का 14 गुना है LCM HCF आपका दिया हुए मानते है HCF दिया हुए कितना दिया हुए यहां से कहा जा रहा है इनके मुतम समावर्तक का 14 गुना कौन है LCM अगर HCF मानते हैं कितना HCF X LCM कितना 14X के गुना HCF जितना होगा उसका 14 गुना कौन है LCM है आगे कहा जा रहा है लगुतम समावर्तक यानि कि LCM include 지금 2014 को जोड़ाğ काजूर कितना है काजूर यानि की x प्लस 14 x बराबर कितना दिया हुआ है 600 दिया हुआ है 600 दिया हुआ है यादि एक संख्या 200 असी है तो दूसरी संख्या क्या होगी अगर एक संख्या अगर एक संख्या 280 है तो दूसरी संख्या क्या होगी दूसरी संख्या क्या होगी यह आपको घ्याद करना होगा जब आप इस equation को solve करेंगे तो क्या होगा यहां पर दखेंगा 15x आप इसको लिख सकते हैं 15x più Mos eksi better अप्रफल सकते हैं 40 एक से इक सब्राबर वी इतना है यह चालीश एकस immortal चालिश I okay हो जाएगा Muncy कितना चालिश और 14 चोपा कितना च्छा पांचो सथ प्रसाथृणिं संख्या था संख्या या आगे बड़ेंगे कुश्य नंबर फोटे की और important question है संख्या तेज कितना लिखा हुआ है तेज दस हम लोग 43 के उपर बार दिया हुआ यानि कि रेक्रिंग डाला हुआ है दोनों नंबर के उपर को PYQ के रुप में जहां PQ पुर्णांख है PQ पुर्णांख है Q not equal to 0 पर कट किया जा सकता है not equal to 0 पर कट किया जा सकता है तो हम लोग आज ही के सेशन में कुछ दिर पहले हम लोग पढ़े हैं कि जितने नंबर के उपर रेक्रिंग होगा जितने नंबर के उपर रेक्रिंग होगा या 5 होगा उतना 0 उसके निचे में बैठाते हैं उतना 0 उसके निचे में बैठाते हैं तो इस सो 343 क्या होगा 3010 340 बट Warum आक awareई सकते हैं Alpes में सौ लिख सकते निए ऐबरेज हैं इतना ही होगा तो क्या 3220 होगा क्या 33 hoगा प्यास्वीच लाश्ट में तो 2 है निए निक्या है लाश्ट में क्या दिया हुआ में निक्तिन दिया हुआ क्या जब दो को नंबर पर रेक्रिंग है तो क्या तीन को नंबर पर रेक्रिंग है तो क्या तीन को नंबर पर रेक्रिंग है तो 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 तीन को नंबर पर रेक्रिंग है लेकिन यहां पर 100 दे दिया गया है कि इक दूर नंबर के दो अंग के बाद दसमलों दिया हुए है दसमलों कर दिया गया और इसका एपडॉक्स वालु कितना मान लिया गया है पेज सो ते तालिस बटा सो एप्रॉक्स भैलू मानने के बाद या अप्सन दिया गया है यानि कि इसके वज़े से अप्सन नंबर बिल्कुल सही है आगे बढ़ेंगे कुश्चन नंबर 39 की और बढ़ने से पहले हम लोक्सेशन को लाइक कर देंगे अपने सारे दूस्तों के यहाँ पे 0.32 के उपर बार दिया हुआ है यानि कि रेक्रिंग दिया हुआ है इसको भी आपको नोट करना है ना दिनोट कर देना है कैसे 32 बटा 100 पिछले के कोडिंग लिख सकते हैं ना 32 बटा 100 लिख सकते हैं 32 बटा 100 लिख सकते हैं जब इसको आप 4 से किंसल करेंगे तो क 80 32, 90 25, क्या option number a, क्या option number a बिल्कुल सही होगा, क्या option number A बिल्कुल सही होगा, क्या option number a बिल्कुल सही होगा, दimana देखेगे, यहां पे अप्सा नमबर भी आप लगा सकते हैं, अगर आपको निछ्चे में 99 दिया हो यहाँ पे आप इसको क्या लिखेंगे ? अड्येक्ट भैलू 32 बटा तो 99 औहीं होगा ? पहले वाली कुर्शेर में भी हम लोग आड्येक्ट भैलू की बात किये से दो एड्येक्ट जितने नमबर के उपर रेक्रिंग दिआ होगा ऊतना ही 9 तो नामबर के उपर क्या रेक्रिंग DIA unc दो नमबर के उपर रेक्रिंग था ज सीरी में जोन लिखने आगा है आएसजा अप्शान में दिया है तो अप्शान में नमबर C बिल्कुल साही hai अगर option number C नहीं होता 32 बटा 99 नहीं होता तब हम लोग option number A लगाते तब अपना बिल्कुल जाही अंसर क्या हो जाता option number A बिल्कुल जाही अंसर हो जाता क्योंगि हम लोग इससी value को approximate लेते 99 को सभुमानकत रांट टीगर में इसका बिल्कुल सही अंसर अप्सान नमबर ए लगाते लेकिन यहां पे 32 बटा निनागवे दिया हुए तो अभी के लिए फिलाल इसका बिल्कुल सही अंसर अप्सान नमबर सी ही होगा 32 बटा निनागवे अगे बटेंगे question number 38 की और question number 38 में दिया हुए प्रत्थम यदी प्रत्थम 13986 अभाज संख्याओं का योग ए न है अभाज संख्याओं का योग एन है इसका योग ving के असेन कितना दिया हुए है, A Bets equal to n С इक वेडिक्वट two in है तो इन हमेशा भाज्य संख्या से क्या होगा भाज्य संख्यास से क्या होगा भाज्य संख्यास से क्या होगा इस कुषिछन का इस집 करके आप Х desp it इसक्राइब सेमस्व करेंगे कमेंट चाहत से सोचेन में वहां लोग वीडियो को देखते ही नहीं पूरा है, आप बताईएगा इसका एंसर क्या होगा, question number 37 में दिया हुआ है, सबसे छोटी पूनबर्ग संख्या, जो सुल्ला पूनबर्ग संख्या, सुल्ला बीस चौविस, सुल्ला बीस चौविस, प्रतेक से भाज्ये हो, वह संख संख्या ग्याद करें, सबसे छोटी संख्या ग्याद करना है, सबसे छोटी संख्या ग्याद करना है, तो आप इसका VCM निकाल लेते हैं तो 2 से 8, 10, 12, इसको और आगे सोल करेंगे तो दो चार पांच उसके बाद छे फिर से दो से करेंगे तो कितना होगा दो कितना होगा दो उसके बाद पांच होगा ना फिर से तीन अब इसके अलावा कोई नंबर से लगेगा डिवाइड या कोई दूसरे नंबर से लगेगा तो बिल्कुल न 240 आप देखेगे, 240 क्या शुल्रा को divide करेगा, क्या 12 से 240 supply होगा, विलकुल नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, इसके बारे में आप जनकारी आज्येश प्राप्ट करेंगे, और पूलबर्ण संख्या है क्या, या प्रतिक सबसे छोटी पून बर्ग संख्या है, 240 का बर्ग निकलेगा, 240 को जब आप root enter में डालेंगे, 240 को root enter में डालेंगे तो होगा, कटेगा क्या? नहीं न, कटेगा, तब क्या होगा, इसी का कोई multiple ऐसा होगा, जो पून बर्ग होगा, तो चली, इसका multiple आप लिखेंगे, तो क्या होगा? जब इसका आप multiple लिखेंगे तो दूसरा multiple क्या होगा 600 आएगा क्या 600 आएगा 600 आएगा क्या आएगा नहीं आएगा आगे बढ़ेंगे तो इसका multiple 10 से बुना करेंगे तो 2400 होगा जब 240 का कोई पूनबर्ग नहीं है तो 2400 का भी कोई पुनबर्ग नहीं होगा आगे बढ़ेंगे ति इसी की मल्टीपल में आपको कितना आएगा 3600 आजाएगा कितना आएगा 3600 आएगा और 3600 का पुनबर्ग क्या होगा 3600 और 060 पुनबर्ग इसका बिल्कुल सही अंसर हो जाएगा option number D बिल्कुल सही अंसर होगा सबसे पहले आपसे question में कहा जा रहा है question number 37 में सबसे छोटी पुनबर्ग संख्या जो 1620 तथा 24 प्रतेक से भाज्य हो प्रतेक से भाज्य होने के लिए और सबसे छोटी संख्या पुछा जा रहा है जिसके वज़े से हम लोग यहां पे क्या किये तो अब हमें कुछ करने के जिरूरत है इसी का कोई multiple अपना पूर्ण बर्ग संख्या होगा तो इसी के multiple में हम लोग आगे जाएंगे तो 36 इसका एक multiple होगा 240 का ही जो क्या होगा बिल्कुल पूर्ण बर्ग संख्या होगा क्या होगा तो पूर्ण बर्ग संख्या होगा और तो वही च्टी 100 इसका बिल्कुल सही अंसर हो जाएगा. अब सान वड़ेइ बिल्कुल सही है. आगे बड़ेंगे question number 36 की और question number 36 की और आगे बड़ेंगे और यहां पे आपको बिल्कुल सही अंसर बऩाना है कि जब आप route 10 में, root 10 गुणा route 15, लिख सकते हैं जब इसको गुना करने पर 1500 बहुत तो हो जाएगा तो यहांपर value बताना था कि इसके बराबर में कौन है जब आप 36, 36 और 36 में 5 से गुना करेंगे तो 35, 35, 180 हो जाएगा कितना होगा इसका value जाप इसको आप गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा 180, 180 का इतना लिखा जाता है रूट 30 और रूट 25 दो आई ही नहीं सकता है आपसा नमबर A या आपसा नमबर B तो इसका बिल्कुल सही अंसर आपसा नमबर A होगा कैसे होगा यह सजनकारी आपको में नहीं चुकी होगा कैसे होगा आगे बढ़ेंगे question number 35 की और question number 35 भी काफ़ी important है चौसट के बर्गमूल को चौसट के घंगमूल से भाग देने का मान होगा देने पर मान क्या होगा देने पर मांग या भाग क्या होगा मान क्या होगा 64 के बर्गमूल 64 के बर्गमूल बर्गमूल का मतलब क्या होता है A square और घनमूल से भाग देना है घनमूल से भाग देने का मान क्या होगा यानि कि 64 के पावर 64 के पावर कितना 64 के पावर 3 से हमें भाग देना है किसमें 64 के पावर 3 में 64 के power 2 से हम भाग करेंगे तो कितना होगा 64 के power 2 से भाग करेंगे तो इसको आप लिख सकते हैं 64 गुना 64 गुना 64 फिर से 64 गुना 64 2 चौशट से 2 चौशट केंसील कितना बच्चा एक चौशट बच्चा यानि कि option number A बिल्कुल सही है क्या है आपसा नंबर A बिल्कुल सही है, आगे बढ़ेंगे question number 34 की और, question number 34 में बोला जा रहा है कि पहला नंबर है 6X के power 4Y, दूसरा नंबर है 12XY का महत्तम क्या होगा, HCF हमें निकालना है, HCF निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले छोटे वाले नंबर को चूनते है और चेक करते हैं कि उसमें से, क्या वो सभी नंबर को डिवाइट कर देगा, छोटा वाला नंबर, तो हम लोग यहाँ पे number नंबर को सिर्फ देखेंगे, तो 6 तो 12 को डिवाइट करेगा, तो आपना नंबर क्या होगा, 6 ही होगा, लेकिन XY में बात पसता है, तो यहाँ पे हमें X एक ही है, और यह 6 वाले नंबर में, यानि कि 6 वाले नंबर में, X के पावर 4 है, यानि कि 4 गोई X है, तो हमें common ही सिर्फ देखना होता है, तो एक ही ने X common है, यानि कि आपना XCF, 6X square होगा, 6XY, 6XY, इसका बिल्कुल सही अंसर हो जाएगा, अप्सन नंबर D, आगे परिमेंशंख्या कौन है, अपरिमेंशंख्या आपको बताना है, तो चलिए, 2 क्या लिखा हुए है, 2 तथा, और 2.5 के बीच में ही आपको अपरिमेंशंख्या बताना है, तो root 11 का value क्या होता है, और root 16 का value 4, यानि कि 3 और 4 के बीच में इसका phone value आएगा, लेकिन आप से question मे क्या कुछ जा रहा है 2 और 2.5 के बीच में ही उसका value आना चाहिए तो option number A तो होगा क्या बिल्कुल नहीं होगा option number 5 का आप देखेंगे तो इसको बात देखते हैं उससे पाले हम लोग यहाँ पे 125 को सोच करने की कोशिश करते हैं हम लोग root 9 का ही value देखते हैं तो वह 3 हो जाता है क्या होता है 3 होता है लेकिन यहाँ पे सारे 12 root enter में दिया हुआ है यानि कि इसका value सारे 3.5 के आपस में कुछ इसका value होना होगा ना तो हम लोग वहाँ पे जाना नहीं है अनुमान से से बताना है कि आप 3 से ज़्यादा हो गया लेकिन हमें और हाई से कम ही number चाहिए तो option number D भी इसके और नहीं होगा option number C को देखेंगे तो तो दूसर पच्चीस किसका होता है 15 का बर्ग होता है तो 1.5 या कितना से कम है दो से कम है जिसके वज़ाँ से आपसा number C नहीं होगा option number C कम होने के वज़ाँ से नहीं होगा लेकिन डूट 5 का आप बर्ग देखेंगे तो इसका कितना निकलता है 2.2.something 2.something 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 जब आप निकालेंगे रूट 5 का वढ़ेंगे क्या होगा तो 2.41 होगा इसके के आसबस्ता कोई नंबर होगा तो अपना बिल्कुल सही इंसर इसके कोड़ें क्या होगा option number B बिल्कुल सही है जब option number B बिल्कुल सही है तो हम लोग आगे बढ़ेंगे question number 32 की हो और आपको question number समझ में आहें रहा होगा कुंसा question कैसे बन रहा है यहाँ पर चार माइनस रूट 3 है कैसी संख्या है यहाँ पर परिमे संख्या है और रूट 3 अप परिमे संख्या है तो यहाँ परिमे आपको बताना है परिमे और अपरिमे का अंतर क्या होता है तो अपरिमे संख्या ही होत यानि कि option number B बिल्कुल सही है, आगे बढ़ेंगे question number 31 की और question number 31 में आपसे पुछा जा रहा है कि निम में से कौन सा संख्या अप परीमे है, कौन सा संख्या अप परीमे है, जब आप इसको root से बहार निकालेंगे तो 6 बटा 8 होगा, और इसको आप तोरेंगे, तोरने की करेंगे तो कितना होगा, 3 बटा 4 यानि कि ये तो परीमे संख्या होगा ना, तो option number A होगा कि आप बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि आप से अप परीमे संख्या पुछा जा रहा है, क्या पुछा जा जा रहा है, option number B को आप तोरेंगे, एक बटा 9 होगा, क्या होगा, एक D बिल्कुल भी अब परिमे संख्या नहीं होगा यानि की अपसर नमबर C ही यह कैसा बिल्काल बजता है जो की परिमे संख्या होगा यानि की 31 का बिल्कुल सही इंसर अपसर नमबर C होगा आगे बढ़ेंगे question number next question number next में आप से पुछा जा रहा है कि नियुम में से कौन सा अभाज संख्या है आज के संसर में भी हम लोग बढ़े हैं कि अभाज संख्या किसको कहते हैं जिसका मातर दो ही फैकर हो पहला एक दूसरा वक्षुद नंबर होना चाहिए तो ऐसा दू का आप देखेंगे तो अपनतर का 105 और कॉस्ते नंबर है ॠछेंस तेरे का नंबर है सातिका नंबर है जो की जिसका मात दो ही factor होता है, कौन-कौन, या तो एक, या तो खुद number होगा ना यह grah का अभी दो ही factor है, एक और दूसरा एक गara, इसके अलावा कोई दूसरा factor ही नहीं यह praising यहारा का, यारी कि option number C बिलकुल सही होगा option number क्या होगा? option number C, बिलकुल सही होगा आगे बढ़ेंगे question number 29 की वर question number 29 में आप से पूछा जा रहा है कि 6 बटा 15 का दसंबलो प्रसार सांथ है कि असांथ त्क्रासारे की इसका स्थांट सबस्था वायमे कि वहें किस्ट पे इसके वारा के सबस्थाक्राइंगे उसके बैठांगे, तो क्या स्धार्ट हो जायगा और 15 स्टार्ट यानि कि तो इते फटो इसंगी हिए अफ sebagai зам सजाए गा जो आया कि हुए 2i 10 ई सème में आप सो पुचा जा रहा है 3 2 तो तो में जाँ डो लिखेंगे लिखेंगे जीए तो यह नंबर बी बिल्कुल सही होगा, आगे बढ़ेंगे कुश्चन नंबर 27 की हो, कुश्चन नंबर 27 भी काफी इन्पॉर्टेंट है, यह पुछा जा रहा है, एक आदमी 14 मीटर पच्छिम जाता है, पुना हुआ 15 मीटर उतर जाता है, अब वह प्राणंबिक विंदू से किसनी जुरी कर रहे हैं, भाई यह कुश्चन किस चेप्टर से ले लिया लिया है, यह आपर टाइटिंग मिस्टेक है, आप इस कुश्चन को बना ली सकते हैं, कैसे बनाएंगे तो देखिए, यहाँ पी इस्ट वेस्ट हम लोगों को निधारित करना है, सबसे पहले पच्छिम जाता है, पच्छिम दिशा की ओड चलना शुरू है, माले जिए यह आपना मुल बिंदु है, जिरो से, यानि कि इसको आप स्टाइटिंग कोईंट मान सकते हैं, स्टाइटिंग क्वाइंट से 24 किलो मेटर, 24 मेटर किस दिशा में जाता है, पच्छिम दिशा में वेस्ट मे किस दिशा में है, वो प्राडंबिक बिंदु से कितनी दूरी पर है, कितनी दूरी पर है, कितनी दूरी पर है, तो आप से यहां से देखना है, कितना यहां से देखना है, तो यह आपको सौटेश डिस्टेंस निकालना है, क्या, या आपको सौटेश डिस्टेंस आपकी स्क करन भी बोलते हैं, करन भी बोलते हैं, तो तो दस का स्कॉाइर, नहाँ जाएगा, सो, प्लास, 24 का स्कॉाइर, NASDAQ, कितना, 54 साहत होता है, 56, जब आप इसको जोड़ेंगे, तो क्या होगा, आप देख लिजेगा, जो आएगा हुआ ही बिल्कुल सही एंसर हो जाएगा इसका साथ 26 एंसर आएगा कितना आएगा 26 आना चाहिए 26 आना चाहिए जब आप इसको सोल्प करेंगे तो बिल्कुल 26 नहीं आना चाहिए और आएगा भी लुटिया हुआ है छक्तिस और एक सीफ कितना दिया हुआ है दो तो आपको पुछा जारा है कि दोनों नंबर का एक आप रहलू क्या है आपको एक आप रहलू बता रहा है ति इस कुशन को आप कहा से सोल करेंगे इस कुशन के लिए फर्मुला मूँ पड़े है ना पहली सिस्पटेश प्रणुड को समाब करें तो यहां बिल्कूल करेंगे और चार नंबर का इससे को समाब करते हैं केंकि अपनी सारी को इतना ही चक्ते हैं कितने कुशन थे इतना ही कुशन था और आपको पसंद आए तो यहीं आपको पसंद कर देज़ेगा आपने सारे दूस्तों के साथ शेर कर देज़ेगा और इसी प्रकार के सेस्टन हमारे साथ डिवेस टीम के साथ जुड़िएगा सुबह में साथ बजे आज साम को साथ बजे रिजिनिंग क्लास के लिए आज लिए नहीं तब फिर मिलेंगे कल नए वडियो के स थैक्स पर दिए बीवा बाइवा जाए जाए वारास्त